नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Teacher Job Sunil में दोबारा आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, दोबारा से मैं आपके सामने कुछ लेटेस्ट टीचिंग और नॉन टीचिंग वैकेंसी लेकर के आया हूं। और ये जो वैकेंसी आई हुई है राज्य सरकार द्वारा सहायता प्राप्त मध्य विद्यालय से आई हुई है दोस्तों। तो इस वैकेंसीज के डिटेल्स देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लेटेस्ट प्राइवेट, गवर्नमेंट, हर एक छोटी बड़ी टीचिंग वैकेंसी के अपडेट रोजाना सबसे पहले पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी दबा लें। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों को शेयर करें जिनको इस तरह की जॉब की रिक्वायरमेंट है या जो बीएड कर चुके हैं। तो चलिए इस वैकेंसीज के डिटेल्स हम जानते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो वैकेंसी आई हुई आज़ाद मध्य विद्यालय जो चर्च रोड करबला चौक रांची झारखंड से आई हुई है। और आज़ाद मध्य विद्यालय चर्च रोड करबला रांची पिन जो है eight three four double zero one है। मैं वर्ग सिक्स तक के लिए सेवानिवृत्त फलस्वरूप रिक्त एवं सरकार द्वारा स्वीकृत पद के विरुद्ध कुल पाँच शिक्षकों की आवश्यकता है, यानी टोटल फाइव पोस्ट है। अर्हताधारी इंटर और स्नातक प्रशिक्षित यानी इंटरमीडिएट और डीएलएड या फिर बीए बीएड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो दिनांक है आवेदन का छब्बीस आठ दो हज़ार बाईस अपराह्न तीन बजे तक निबंधित डाक द्वारा विद्यालय सचिव के पदनाम से आमंत्रित किए जाते हैं, यानी लास्ट डेट छब्बीस आठ है, उससे पहले आपको अप्लाई कर देना है। उक्त निर्धारित तिथि एवं समय के पश्चात आवेदन पत्र स्वीकृत नहीं किए जाएंगे। आवेदन पत्र जो है हस्तलिखित अथवा टंकित में प्रयुक्त स्थान पर अभ्यर्थियों का फोटो चिपका होना चाहिए, यानी आप खुद से जो है अपना एप्लीकेशन फॉर्म लिख सकते हैं या फिर जो है टाइपिंग करवा सकते हैं। सभी उत्तीर्ण परीक्षाओं के विवरण के साथ अंक पत्र प्रमाण पत्रों की स्व अभिप्रमाणित छाया प्रति संलग्न करेंगे, यानी जो है आप जितना भी आपका क्वालिफिकेशन है सारा कॉलम बनाएंगे, उसमें सारा मेंशन करेंगे, उसके बाद जो है सबका सेल्फ अटेस्टेड अटैच करेंगे। नियुक्ति हेतु न्यूनतम योग्यता एवं उम्र विज्ञापन प्रकाशित की तिथि में से मान्य होगा। शिक्षक की नियुक्ति सरकार द्वारा निर्धारित जो वेतनमान है तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ, ग्रेड पे बयालीस सौ, लेवल सिक्स की दी जाएगी। चयन की प्रक्रिया में पांच विषय जैसे हिंदू, हिंदी या फिर उर्दू, गणित, विज्ञान, अंग्रेजी और सामाजिक विज्ञान, इन सब से जो है आपका क्वेश्चन आएगा। लिखित परीक्षा के प्राप्तांक के आधार पर आपका जो है विद्यालय प्रबंध समिति के द्वारा आपका चयन किया जाएगा। चयन के लिए दिनांक जो है अट्ठाईस आठ दो हज़ार बाईस दस बजे मूल प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, फोटो के साथ इस माइलिया मोमिन उर्दू बालिका मध्य विद्यालय या फिर मध्य उच्च विद्यालय डोरांडो रांची टू में उपस्थित होना है दोस्तों। नोट यहाँ पे कुछ दिया गया है, आज़ाद मध्य विद्यालय चर्च रोड करबला चौक रांची में वर्तमान में मरम्मती कार्य चल रहा है, तो परीक्षा केंद्र परिवर्तित किया गया है, यानी कुछ वहाँ पे काम चल रहा है स्कूल में, इसलिए आपका जो एग्ज़ाम होगा वो अट्ठाईस तारीख को इस स्कूल में होगा दोस्तों, यहाँ देख लें। तो अच्छी वैकेंसी है, सरकारी अनुदान प्राप्त स्कूल है, आप ज़रूर फिल करिए। कोई डाउट या कन्फ्यूजन होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।